नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिल जांगीर। चलिए रुक करते खबरों की तरफ। बूंदी जिले के केशोरायपाटन में प्रशासन गांव के संग अभियान के तहत ग्राम पंचायत फोलाई में शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में पानाबाई पत्नी स्वर्गीय कन्हैयालाल निवासी गोठड़ा ग्राम पंचायत फोलाई ने उपस्थित होकर विधवा पेंशन और पालनहार योजना के बाबत प्रार्थना पत्र प्रस्तुत कर शिविर प्रभारी बलवीर सिंह को अवगत कराया। शिविर प्रभारी और उपखंड अधिकारी बलवीर सिंह ने तुरंत सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग के प्रतिनिधि को प्रार्थी को विभाग की योजनाओं का लाभ दिलाने के लिए निर्देशित किया, जिस पर विभाग के प्रतिनिधि ने तुरंत प्रार्थी को विधवा पेंशन और पालनहार योजना से लाभान्वित कराया। साथ ही शिविर में राजस्व विभाग द्वारा 103 नामांतरण, खाता दुरुस्ती की उन्यासी और 110 राजस्व नकलें जारी करने के साथ ही 12 सीमा ज्ञान के प्रकरणों का निस्तारण किया गया और 220 लोगों को निःशुल्क दवा के साथ 44 लोगों को कोविड 19 वैक्सीन लगाई गई। नैनवा कस्बे के वार्ड नंबर 11 निवासी एक युवक अचेत अवस्था में महावीरपुरा हैंडपंप के पास मिला, जिसे परिजन घर लेकर पहुंचे, जहां से उसे नैनवा चिकित्सालय लेकर आए। चिकित्सकों ने जांच के बाद युवक को मृत घोषित कर दिया। प्रथम दृष्टया परिजन मामले को हत्या का मान रहे हैं। इस मामले में परिजनों ने पुलिस को Report देकर जांच की मांग की है। देश में अमृत महोत्सव के तहत डाक विभाग की ओर से पोस्ट कार्ड अभियान चलाया जा रहा है। इसमें स्कूलों के विद्यार्थियों से दो अलग अलग विषयों पर पोस्ट कार्ड अभियान की शुरुआत सेंट मीरा विद्यालय चार भुजा से की गई। देवगढ़ डाक विभाग निरीक्षक शाहनवाज खान ने बताया कि अभियान के तहत पोस्ट कार्ड के आधार पर प्रतिभाओं का चयन कर उन्हें पुरस्कृत भी किया जाएगा। पूरे देश भर के सीबीएसई और आरबीएसई से मान्यता प्राप्त विभिन्न स्कूलों के कक्षा चार से बारह तक के विद्यार्थी भाग लेंगे, जिसमें विद्यार्थी प्रधानमंत्री को पोस्ट कार्ड के माध्यम से स्वतंत्रता संग्राम के अनसुने नायक और दो में मेरे भारत की परिकल्पनाओं में से किसी भी एक विषय पर अपने विचारों से अवगत कराएंगे।
पूरे देश में आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत डाक विभाग द्वारा पोस्टकार्ड अभियान चलाया जा रहा है। इसमें विद्यालयों के विद्यार्थियों से अलग अलग विषयों पर पोस्टकार्ड लिखवाए जाएंगे। पोस्टकार्ड के आधार पर प्रतिभागियों का चयन कर उन्हें पुरस्कृत भी किया जाएगा। अभियान के तहत देश के सीबीएसई व आरबीएसई से मान्यता प्राप्त सभी विद्यालयों के कक्षा चार से बारह तक के विद्यार्थी भाग ले सकेंगे, जिसमें विद्यार्थी प्रधानमंत्री जी को पोस्टकार्ड के माध्यम से स्वतंत्रता संग्राम के अनसुने नायक व दो हज़ार सैंतालीस में मेरे भारत की परिकल्पना इन विषयों पर अपने विचारों से अवगत करवाएंगे।
जैसलमेर में अल्पसंख्यक मामलात और उपनिवेशन मंत्री की मौजूदगी में नवक्रमोन्नत राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय धूड़सर का उद्घाटन कार्यक्रम पूरी सादगी से हुआ। हेलीकॉप्टर दुखांतिका में सीडीएस और अन्य सैन्य अधिकारियों और सैनिकों के शहीद हो जाने के शोक में मंत्री ने स्वागत स्वीकार नहीं किया। इस अवसर पर मंत्री साले मोहम्मद सहित तमाम उपस्थित जनप्रतिनिधियों, ग्रामीणों और अधिकारियों ने मौन रहकर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की और इस घटना पर दुख जताया। चित्तौड़गढ़ उदयपुर फोर लाइन मार्ग पर देवरी ग्राम के पास घोसुंडा बांध के निकट अहमदाबाद से दिल्ली जा रही एक ट्रेवलर्स के एक्सल टूट जाने से वो गाड़ी विपरीत दिशा में कूद गई, जिससे सही दिशा में एक आरोपी को लेकर जा रही चित्तौड़गढ़ जिले के मंडपिया सांवरिया जी की पुलिस टीम के वाहन पर जा गिरी। हादसे में पुलिसकर्मी पूरण सिंह, हेड कांस्टेबल और मुलजिम पोस्को एक्ट के आरोपी आसाराम की मृत्यु हो गई। कार में सवार अन्य कांस्टेबल विकास कुमार व्यक्तियों के अत्यंत गंभीर घायलों को अस्पताल पहुंचाया, जहां एक पुलिसकर्मी और एक आरोपी की मौत हो गई। गनीमत रही कि ट्रेवलर्स बस में से कोई हताहत नहीं हुआ। केशोराय पाटन में रेलवे स्टेशन के पास गर्ल्स कॉलेज के सामने मेगा हाईवे पर बीती देर रात्रि को कार अनियंत्रित होकर विद्युत पोल को तोड़ते हुए हाईवे किनारे पर मकान में जा घुसी। हालांकि हादसे में कोई जनहानि नहीं हुई। कार चालक के अंदरूनी चोटें आई हैं और बड़ा हादसा होते होते टल गया। बीती रात्रि को कोटा निवासी दो दोस्त संजीव अग्रवाल और राधेश्याम कार में सवार होकर सवाई माधोपुर से कोटा लौट रहे थे। तभी स्टेशन के पास गर्ल्स कॉलेज के सामने अचानक कार चला रहे संजीव अग्रवाल को नींद की झपकी आ गई, जिससे कार बेकाबू होकर हाईवे किनारे स्थित विद्युत पोल को तोड़ते हुए मकान में आगे की दीवार में जा घुसी। हादसे के बाद दोनों कार सवारों को उपचार के लिए कोटा ले जाया गया। फिलहाल मामले की जांच में पुलिस जुटी हुई है। रायला थाना क्षेत्र के गोरा का खेड़ा गांव के पास ही बाड़े में अचानक आग लग गई। किसान लक्ष्मण जाट के बाड़े में रखे चारे में आग लगी थी। आग लगने के कारणों का अभी कोई पता नहीं चल पाया है। किसान लक्ष्मण ने बताया कि वो अपने घर गया ही था। इस दौरान लोगों ने उन्हें फोन कर सूचना दी कि बाड़े में रखे जवार, मक्का का चारे, कुट्टे आदि में आग लग गई है। इस पर किसान व ग्रामीणों ने रायला थाने में सूचना देकर अवगत कराया। इस दौरान संगम मिल में भी सूचना दी। ग्रामीणों के द्वारा आसपास से पानी, बाल्टी, टैंकरों, खेतों में दवा का छिड़काव करने वाली मशीनों से आग पर पानी डालकर काबू पाने का प्रयास किया गया और संगम मिल से भी दमकल मौके पर पहुंचने से आग पर काबू पा लिया गया। किसानों ने बताया कि लगभग डेढ़ लाख रुपए का चारा जल गया था। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए TPV News.